हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सर्वसमिका से संबंधित प्रश्न को यहाँ पे हल करेंगे और देखेंगे कि सर्वसमिका से जो प्रश्न पूछा जाता है आप उन प्रश्नों को कैसे हल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे दो प्रश्न लिया गया है। आपका पहला प्रश्न है कि ए धन एक बटा के ए इक्वल टू पाँच बटा के दो, तो आपको ज्ञात करना है कि ए स्क्वायर धन एक बटा के A square equal to question mark, यानी कि इसका मान ज्ञात करना है। आपका दूसरा प्रश्न है कि ए माइनस एक बटा के ए इक्वल टू यदि जीरो हो तो आपको ज्ञात करना है कि ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर का मान क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस प्रश्नों को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पे आपके लिए लेते हैं पहला प्रश्न। यहाँ पे क्या है आपका पहला प्रश्न कि ए धन एक बटा के कितना है फ्रेंड्स, ए इक्वल टू दिया है पाँच बटा के दो। तो फ्रेंड्स इस प्रकार का जब भी प्रश्न आपको मिलेगा तो देखिए आपको करना क्या होगा। जब ये मान इसके बराबर दिया होगा तो आपको लिखना पड़ेगा कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रेंड्स कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। फ्रेंड्स आप ध्यान से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है। देखिए वर्ग कीजिए, देखिए ए प्लस एक बटा के ए का होल स्क्वायर वर्ग कर लीजिए, इक्वल टू कितना है पाँच बटा के दो का स्क्वायर करेंगे। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपको ए प्लस एक बटा के ए का होल स्क्वायर का फार्मूला पता होगा। यदि आपको नहीं पता है तो यहाँ पे हम लिखते हैं और इसको देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ए प्लस बी का ये होल स्क्वायर का फार्मूला आपको याद होगा। देखिए यहाँ पे होता क्या है, ए स्क्वायर धन B square plus two A B. इसी फार्मूले पे आप क्या करेंगे कि इसका विस्तार करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए ए प्लस वन अपान ए का होल स्क्वायर है, तो देखिए ये आपका ए के जगह पे है और एक बटा के जो ए है ये आपका बी के जगह पे है। तो ए के जगह पे कितना ए, देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब ए का स्क्वायर धन बी की जगह बी का स्क्वायर मतलब एक बटा के ए का square plus two A B यानी कि दो गुणे ए के जगह पे ए है तो ए, बी के जगह पे एक बटा के ए है तो एक बटा के ए लिखेंगे और बराबर। देखिए पाँच बटा के दो का होल स्क्वायर का कितना होगा, यहाँ पे एक बार लिख लेते। देखिए होल स्क्वायर का मतलब होता है कि इसका दो बार गुणा पाँच बटा के दो और पाँच बटा के दो कर लेंगे। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, देखिए ए स्क्वायर लिखेंगे प्लस, यहाँ पे आप देखिए इसका ए स्क्वायर लिखेंगे धन करेंगे, फिर एक इसका लिखेंगे ए का एक बटा के ए स्क्वायर प्लस, देखिए ए से एक कट जाएगा और दो का एक में करेंगे दो होगा, देखिए पाँच का पाँच में करेंगे पचास पच्चीस और दो का दो में करेंगे दो दूना के चार। अब फ्रेंड्स देखिए जैसे आपको ज्ञात करना है ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर ज्ञात करना है आपको। यहाँ से क्या करेंगे कि ए स्क्वायर प्लस एक बटा के ए स्क्वायर लिखेंगे और दो को पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे पच्चीस बटा के चार, दो को पक्षांतर करेंगे तो चिन्ह बदल जाएगा तो कितना होगा, माइनस दो होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे लिखेंगे ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर इक्वल टू, देखिए ये होगा पच्चीस माइनस चार का दो में चार दुना के आठ, यानी कि जैसे भिन्न का जोड़ घटाना हल किया जाता है उसी प्रकार यहाँ पे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स पच्चीस में से आप क्या करेंगे आठ घटा दीजिए, तो पच्चीस में से जब आप आठ घटाएंगे फ्रेंड्स तो आपका बचेगा सत्रह, सत्रह बटा के चार। तो फ्रेंड्स आपका सीधा सीधा आंसर हो गया कि ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर इक्वल टू कितना, सत्रह बटा के चार, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। देखिए फ्रेंड्स सत्रह बटा के चार आपका आंसर हो जाएगा। चलिए प्रश्न को दिखाते हैं, जैसे आपको समझ में आ जाएगा कि आपको ज्ञात क्या करना था। यहाँ पे सवाल था ये आपको ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर ज्ञात करना था, तो यहाँ पे आपका आंसर आ गया कि ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर का मान कितना होता है, सत्रह बटा के चार होता है। तो चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को हल करते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि ए माइनस एक बटा के इक्वल टू जीरो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप क्या करेंगे कि आपको ज्ञात करना है कि ए स्क्वायर धन एक बटा के A square equal to question mark. तो आप क्या करेंगे कि ये सवाल आप क्या करेंगे इसका भी लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, जैसे इसके पहले आपका प्रश्न नंबर वन था उसी प्रकार दो को भी लगाना है, बस आप ध्यान से देखिए। तो यहाँ आप लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है, इतना लिख लीजिए करने पर। यहाँ पर लिखिए ए माइनस एक बटा के ए, इसका होल स्क्वायर करेंगे और बराबर जीरो का स्क्वायर करेंगे। देखिए अभी बताएं आपको तो वो प्लस वाला था, यहाँ पे आपका माइनस का आता है, तो आपको माइनस का फार्मूला पता होना चाहिए। लिखते हैं यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला, तो आपका फार्मूला हो जाएगा A square plus B square minus two A B. इसी फार्मूले पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप इसको विस्तार करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं आप हैं ए स्क्वायर मतलब ए का स्क्वायर, देखिए ए स्क्वायर मतलब ए का स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस देखिए यहाँ प्लस बी स्क्वायर मतलब बी, यानी एक एक बटा के ए का whole square minus two A B यानी दो गुणे ए की जगह पे ए है और गुणे बी की जगह पे एक अपन ए, यानी कि जो यहाँ पे फार्मूला लिखा है फ्रेंड्स इसी पे आप विस्तार कर लेंगे और बराबर जीरो का स्क्वायर कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे देखिए ए से एक काट देंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे ए स्क्वायर धन एक बटा के ए स्क्वायर माइनस दो का एक में करेंगे कितना होगा, दो होगा, बराबर जीरो हो जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है कि आपको ए स्क्वायर प्लस एक बटा के ए स्क्वायर का मान ज्ञात करना है। तो दो को पक्षांतर करेंगे तो माइनस दो है, तो इसको पक्षांतर करेंगे तो प्लस दो हो जाएगा। तो ए स्क्वायर प्लस एक बटा के ए स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, दो होगा। और फ्रेंड्स देखिए यही आपका प्रश्न दिया था कि ए माइनस एक बटा के ए इक्वल टू जीरो हो तो आपको A square plus one upon A square का मान ज्ञात करना था और यहाँ पे ये आपका आंसर आ गया। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।